Hello friends, welcome back to Sandhya flavour junction. तो इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे काफ़ी viral हो रही है ये रेसिपी, तो मैंने सोचा क्यों ना हम भी ट्राई करें। तो ये आज हम भी लेकर के आ गए हैं और हमने भी बनाए ये dahi toast. और मैं आपको बताती हूँ कि इनको बनाना कितना सिंपल है। और सच में जिस तरह से हमने इसकी तारीफ सुनी थी, ये रेसिपी सचमुच में बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ही टेस्टी है। और आप देख सकते हैं कि इसका लुक बहुत अच्छा आया है और ये बच्चों को बहुत पसंद है। तो आप इस रेसिपी को अपने बच्चों के टिफ़िन में आप यूज़ कर सकते हैं और आप इसको ब्रेकफास्ट में भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। बहुत कम टाइम में और बहुत कम सामान के साथ में ये बन जाती है। तो जल्दी से हम इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ले ली है ये एक, जैसे कि आप देख सकते हैं स्मॉल साइज़ की अनियन है और ये मैंने चार हरी मिर्ची ली हैं। आप मिर्च को अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिस तरह से मैं हमेशा कहती हूँ। तो प्याज को हम इस तरह से बारीक बारीक काट लेते हैं और आप चाहें तो प्याज और हरी मिर्च को चॉपर में भी कट कर सकते हैं, बट इस तरह से जो इसका जो टेस्ट आएगा ना तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है मेरे हिसाब से। तो मैं इसको इस तरह से बारीक बारीक काट लेती हूँ और हरी मिर्च को भी हम इसी तरह से बारीक बारीक काट लेंगे। और फिर आगे मैं बताती हूँ कि इसके आगे हमने क्या प्रोसेस इसका रखना है, क्योंकि बहुत ही सिंपल रेसिपी है तो हम ज़्यादा कुछ इसमें नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा सामान इसके अंदर नहीं डालेंगे। तो मैं भी फर्स्ट टाइम बना रही हूँ, लेकिन ये मुझे बहुत अच्छे लगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से हरी मिर्च को और प्याज को अलग अलग बारीक बारीक काट लिया है। तो इसके साथ में हम जब ये dahi toast बना रहे हैं तो मैंने ले लिया है दही और इसके लिए मैंने इसमें एक कटोरी दही डाली है। आप अपने हिसाब से जितने toast बनाना चाहते हैं आप उतने डाल सकते हैं। मैंने तीन से चार toast बनाने हैं अपने ब्रेकफास्ट के लिए। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम कुछ स्पाइसेस। तो मैंने इसमें डाला है ये आधा चम्मच धनिया पाउडर और ये आधा चम्मच ही मैंने, आधा चम्मच से बल्कि कम थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची काफ़ी डाली है इसमें। और थोड़ी सी मैंने इसमें डाली है हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना हम नमक खाना पसंद करते हैं तो नमक थोड़ा सा कम रखेंगे। और इन सबको अच्छी तरह से हम कर लेंगे मिक्स। और हम इसको जब तक इसको मिक्स करेंगे जब तक कि इसके जो दही के लम्स हैं वो ना पड़ें बिल्कुल भी, और अच्छी तरह से फटी फटी सी दही नहीं दिखनी चाहिए, अच्छी तरह से स्मूथ बैटर इसका हम बना करके तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका स्मूथ बैटर बन करके तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज, हरी मिर्च जो हमने काट के पहले से रखी हुई थी। तो ये मैंने इसके अंदर प्याज भी मिक्स कर दी है और हरी मिर्च भी मिक्स कर दी है। आप चाहें तो कुछ वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं, जैसे कि कैरेट और पनीर डाल सकते हैं, कैप्सिकम डाल सकते हैं, बट मेरे को अभी नहीं डालना था क्योंकि मैंने इसको फर्स्ट टाइम बना रही हूँ, तो मैं इसको सिंपल बनाना चाह रही थी। मैं देखना चाह रही थी कि इसका टेस्ट कैसा आता है। तो बस मैंने इसमें प्याज और हरी मिर्च डाली है और इसके साथ में मैंने ऐड कर दिया है ये थोड़ा सा बेसन। तो बेसन की क्वांटिटी जो है दही की क्वांटिटी से हम थोड़ी कम रखेंगे। तो बस इन सबको अच्छी तरह से कर लेते हैं मिक्स और इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए।
बिल्कुल भी, और अच्छा सा स्मूथ बैटर बना करके हमने ये तैयार कर लिया है। और अब इसके बाद ले लेते हैं एक पैन, और पैन में हम डालेंगे बिल्कुल ज़रा सा, मैंने ये दो टेबल स्पून इसमें रिफाइंड ऑयल डाला है, और आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, बटर भी डाल सकते हैं। और इसके साथ में मैंने डाले हैं थोड़े से मस्टर्ड सीड, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने आधा चम्मच इसमें मस्टर्ड सीड डाले। और इसके साथ में डाला है मैंने थोड़ा सा करी पत्ता, अच्छी तरह से धो करके मैंने इसको साफ़ कर लिया था। और बस इसको हल्का सा चटकने के बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे इस बैटर के अंदर अच्छी तरह से, और इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो जो ये कड़ी पत्ते का और मस्टर्ड सीड्स का जो फ्लेवर है वो बहुत उभर कर आता है इसके अंदर। तो ये मैंने इसके अंदर डाल दिया और इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। और अब चलते हैं अपने toast बनाने के लिए। तो मैंने सबसे पहले उसी पैन को गरम करके उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है और ये सारा बैटर जो है मैं इसके ऊपर लगा लूँगी, अच्छे से चिपका लेंगे प्याज और हरी मिर्च जो है इस तरह से। और इसको कर लेंगे अब हम तवे के ऊपर डाल करके सेक लेंगे अच्छे से। तो मैं इस तरह से ऑयल गरम है और इसके अंदर मैंने ये toast अपना डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से उलट पुलट करके अच्छा से गोल्डन कलर आने तक हम इसको सेक लेंगे। जिस तरह से हम ब्रेड को बेसन में मैंने पहले भी एक रेसिपी डाली है, जैसे कि आपको मैं मेंशन कर दूंगी। मैंने पहले भी बेसन के toast बनाए थे, उसी तरह से हमने इस toast को बनाया, बस हमने इसमें दही डाल दी है और एक अच्छा सा गोल्डन कलर इसका आने लग गया है। गैस की फ्लेम को हम सिम पे रखेंगे और इनको अच्छा सा क्रिस्पी होने तक हम इनको सेक लेंगे। दोनों तरह से इस तरह से दबा दबा कर हम सेक लेंगे ताकि जो बेसन है वो कच्चा ना रहे, उसकी वजह से जो हमारी ब्रेड है काफ़ी सॉफ्ट हमारे ये देख सकते हैं।
और जो हमने दही डाली है और एक अच्छे से हो जाती है।
इस बात का हम ध्यान रखेंगे कि बहुत ज़्यादा देर तक उसको डिप करके नहीं रखेंगे, लेकिन अगर थोड़ी सी अगर हमारी ब्रेड टूट गई, जिस तरह से मुझसे टूट गई है, तो हम मैंने थोड़ा सा बेसन का जो बैटर था उस बैटर को अच्छी तरह से चिपका दिया।
तो हम हमारा ये जो toast है बना करके हमने तैयार कर लिया। इसी तरह से दूसरा toast भी हम इस तरह से सेक लेंगे।
तो आप देख सकते हैं अच्छी तरह से ये चिपक गई है और बस दोनों तरफ से मैंने इसको उलट पुलट करके सेक लिया है। अब हम इसको डिश आउट करते हैं और सचमुच में ये बहुत जल्दी से बन जाने वाला ब्रेकफास्ट है। तो मैंने इसको डिश आउट कर लिया है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे ये toast बनाकर हमने तैयार किए हैं और बिल्कुल भी लग नहीं रही कि हमने दही से बनाए हैं और सचमुच में ये बहुत टेस्टी है। और जब हमने जब इसको खाया था तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आया था, बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका आता है और आप इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। आप इसको बच्चों के लंच में ज़रूर से डाल के दे सकते हैं, बच्चों को पसंद आने वाला स्नैक्स है। और दूसरी नंबर की बात यह है कि जब आपको चाय के साथ में कुछ ब्रेकफास्ट खाने का मन करता है तो आप इसको ज़रूर से बना सकते हैं क्योंकि बहुत जल्दी से बन जाता है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है और आपको dahi toast पसंद है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास इसी तरह से आते रहे। तो मैं अब चलती हूँ, मिलूंगी आपको एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए okay, bye bye, thanks for watching.